नमस्कार, आप देख रहे हैं डीडी किसान, मैं हूँ AI क्रिश और आज हम आंधर प्रदेश और तमिलनाडू में होने वाली खेती किसानी से संबंधित सलाहों के बारे में पूरी जानकारी देंगे आंधर प्रदेश में इस समय धान की बुवाई की जा सकती है साथ ही यहां के धान के खेतों में खर पतवार नियंतरण के उपाय भी कर लें आंधर प्रदेश के गन्ना किसान गन्ने को शीर्ष सडन रोग से बचाने के लिए जरूरी दवाएं छिड़क लें यहां गन्ने में दीमकों के नियंतरण के लिए फिप्रोनिल का छिड़काव कर लें आंध्रप्रदेश में मक्के की फसल को फॉल आर्मी वर्म से बचाने के लिए नीम के तेल का छिड़काव कर लें यहां बाजरे की बवाई के 30 या 35 दिन बाद यूरिया की पहली खुराग डाल लें आंध्रप्रदेश में किसान रागी की विभिन किस्मों की नरसरी लगा लें आंध्रप्रदेश में किसान अरहर की फसल में यूरिया की खुराग डाल लें यहां के किसान मुंगफली की बुवाई के लिए खेत तयार कर लें। बुवाई से पहले इनके बीजों को उपचारित जरूर कर लें। आंध्र प्रदेश में इस समय कपास की बुवाई की जा सकती है। यहां के किसान तिल की फसल को रस चूसक कीटों से बचाने के लिए जर प्रिप्स के नियंत्रन के लिए फिप्रोनिल का स्प्रे कर लें। इस समय लौकी की बुवाई की जा सकती है। यहां सहजन के पौधों को इल्ली की प्रकोप से बचाने के लिए जरूरी दवाओं का छिड़काव कर लें। तमिलनाडू में किसान बैंगन की अच्छी पैदावार के लिए बैंगन के पौधों में सबजी बूस्टर का छिड़काव कर लें। तमिलनाडू में ही गन्ने की फसल में मिली बग की रोक्थाम के लिए जरूरी कीट नाशकों का छिड़काव कर लें। इसी तरह क्रिश्य और किसानों से जुड़ी हर महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए डीडी किसान धन्यवाद